तो हेलो गाइज, आज हम देखने वाले हैं Composite फंक्शन। तो इस Composite फंक्शन में हम क्या करेंगे, ये एक न्यू कंसेप्ट है। पिछला जो भी डिग्री ऑफ होमोजेनियस फंक्शन था उसका कुछ यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे ये न्यू कंसेप्ट है। तो हम देखते हैं कि Composite फंक्शन क्या होता है। आज टोटल हम Composite फंक्शन की थ्योरी देखेंगे। इसके बाद के वीडियो में हम क्या करेंगे, Partial differentiation देखेंगे, मतलब डेरिवेटिव्स देख लेंगे छोटे छोटे, जिससे आपको आपके प्रॉब्लम में अगर वो डेरिवेटिव आ गए तो छोटे छोटे कैसे सॉल्व करना है उसकी एक आइडिया आ जाएगी। और उसके बाद Composite फंक्शन के मेन प्रॉब्लम्स पे हम फोकस करेंगे। तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप हम जाएंगे। स्टेप बाय स्टेप मैंने ऐसे क्यों किया है, तो आपको Composite फंक्शन के जो भी प्रॉब्लम है वो आसान हो, इस वजह से ही मैंने ऐसा सब किया है। तो इसी मेथड को आप फॉलो करें। जैसे जैसे मैं आपको वीडियोस डालती जाऊंगी वैसे वैसे ही आप सीरीज़ में उसी सीरीज़ में देखें। तो देखते हैं Composite फंक्शन की थ्योरी क्या है आज। तो Composite फंक्शन में क्या होता है, हम यहाँ पे दो कंडीशन देख रहे हैं Composite फंक्शन में, Composite function of one variable और composite function of two variable देख रहे हैं। यहाँ पे कितने भी वेरिएबल्स हो सकते हैं, पर अभी हम कितने देख रहे हैं, एक वेरिएबल के लिए और दो वेरिएबल के लिए देख रहे हैं। ज़्यादातर जनरली जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं वो एक सिंगल वेरिएबल पे और डबल वेरिएबल पे ही होते हैं Composite फंक्शन। तो पहले सबसे पहले हम देख लेते हैं composite function of one variable. इस वन वेरिएबल के अंदर हम डिफरेंट दो तीन कंडीशन देख लेंगे, जिससे आइडिया आ जाएगा कि सिंगल वेरिएबल के लिए कैसा होता है। तो देखते हैं z क्या है, यहाँ पे function of u comma y है, और u comma y किसका फंक्शन है, यहाँ पे बोला गया है कि वो x का फंक्शन है। मतलब क्या हुआ, z is a composite function of x। तो यहाँ पे देखो मैंने नीचे एक सिंपल इसमें लिखा है, z के बाद मैंने एरो में क्या दिखाया है, u comma b, और उसके बाद एरो में क्या दिखाया है, x दिखाया है। इसका मतलब क्या हुआ, z is a function of u comma y, right, और u comma y is a function of x, और इसका मतलब क्या है, z is a composite function of x। Okay, तो ये आपको समझ में आ गए ये कैसे है। हम z का Composite फंक्शन कैसे निकालेंगे, देखो z is a composite function of variable x है, तो हम क्या निकालेंगे, dz by dx निकालेंगे। Okay, dz by dx निकालेंगे इज इक्वल्स टू z किसका फंक्शन है, u comma v का है, तो हम क्या लिख लेंगे यहाँ पे, डाबा z by डाबा u multiply by du by dx plus डाबा z by डाबा v into dv by dx। यहाँ पे देखना है आपको जो भी फंक्शन है, जिसका फंक्शन है z, वो आ रहा है, वहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, डाबा की टर्म ले रहे हैं, और उसके मल्टीप्लाई में जो भी है वो क्या ले रहे हैं, हम डेरिवेटिव करके ले रहे हैं। इतना ही हमें समझना है, यहाँ पे ज़्यादा कुछ समझना नहीं है। पहले z किसका फंक्शन है, u comma v का है, पहले u का ले लेंगे, u के लिए लिख लेंगे, फिर v के लिए लिख लेंगे। ओके, Z तो Composite फंक्शन है x का, तो इस वजह से सबसे पहले जो हम लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, d z by d x लिखते हैं। क्यों? तो z क्या है, Composite फंक्शन है x का। उसके बाद क्या करते हैं, z क्या है, function of u comma v है, तो हम पहले u के लिए लिख लेते हैं फिर v के लिए लिख लेते हैं। सेकंड सेकंड कंडीशन में हम लेते हैं कि z function है x comma y का और x comma y function है t। Okay, वैसे ही हमने लिखा है, देखो z function है किसका, x comma y का, और x comma y function है t का। और इसका मतलब क्या हुआ, z Composite फंक्शन है किसका, t का। जो भी लास्ट में है वो उसका वो क्या है, Composite फंक्शन है। पर ये आपको जो उसका सीक्वेंस है वो सही से लिखा है। तो z क्या है, Composite फंक्शन है t का, तो ये क्या आ जाएगा, Composite फंक्शन जिसका भी हो, इसे हम पहले लिख लेते हैं इक्वल्स टू, उसके हम आंसर निकालते हैं। ओके, तो यहाँ पे Composite फंक्शन निकालेंगे तो z Composite फंक्शन है t का, d z by d t आ जाएगा। फिर क्या है, z क्या है, फंक्शन है किसका, x comma y का। पहले x के लिए लिख लेंगे फिर y के लिए लिख लेंगे, तो ऊपर क्या आ जाएगा, daba z by daba x multiply by d x by d t plus daba z by daba y into d y by d t. Okay, इसका और एक सीक्वेंस देख लेते हैं जिसमें हम क्या करते हैं, हम कंसिडर करते हैं कि u function है किसका, तीन वेरिएबल्स का फंक्शन है, x का भी है, y का भी है और z का भी है। और x y z किसका फंक्शन है, ये फंक्शन है t variable का। U function है x comma y comma z का और x comma y comma z किसका फंक्शन है, t का है। यहाँ पे क्या पता चल रहा है, u is a composite function of t। Next next क्या आ जाएगा, u क्या है, Composite फंक्शन ऑफ t है, तो ये आ जाएगा d u by d t. Okay, equals to यहाँ पे क्या है, u is function of x comma y comma z, तो पहले x के लिए लिख लेंगे फिर y के लिए लिख लेंगे प्लस z के लिए लिख लेंगे। तो x के लिए क्या आ जाएगा, daba u by daba x multiply by d x by d t plus daba u by daba y multiply by d y by d t plus daba u by daba z multiply by d z by d t. Okay, तो ये था वन वेरिएबल के लिए। ओके, वन वेरिएबल के लिए मतलब z किसका Composite फंक्शन है, हमारा t का था, x का था, सिंगल वेरिएबल का था। नेक्स्ट कंडीशन में क्या होगा, नेक्स्ट कंडीशन में दो वेरिएबल का फंक्शन होगा। ओके, तो नेक्स्ट कंडीशन देख लेते हैं। इसमें क्या बोला गया है, z is a function of u comma v और u comma function है x comma y का। Then Z is a composite function of two variables x comma y. ठीक है, तो इसके फॉर्मूलाज कैसे आएंगे वो देख लेंगे। तो दो वेरिएबल के लिए हम क्या करेंगे, पहले वेरिएबल का फॉर्मूला लिख लेंगे और दूसरे में हम क्या कर देंगे, दूसरे वेरिएबल का फॉर्मूला लिख लेंगे। Z किसका Composite फंक्शन है, दो वेरिएबल का है, x का भी है और y का भी है। तो x के लिए लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे पूरी टर्म डैबा में होती है, तो यहाँ पे कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, आप सिंपली सब जगह डैबा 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 लिख के चले। किसके लिए, दो वेरिएबल के लिए। जब भी z Composite फंक्शन होगा दो वेरिएबल का, तो सिंपली आपको डैबा लिखना है। पिछले कंडीशन में कैसे था, डैबा भी था, डेरिवेटिव भी था। यहाँ पे क्या है, सिंपली डैबा डैबा है। पहला वेरिएबल क्या है, z is a composite function of x comma y, तो हम x को ले लेते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, डैबा z बाय डैबा x आ जाएगा। इज इक्वल, z किसका फंक्शन है, z is a function of u comma v। तो हम क्या करेंगे, पहले u के लिए लिख लेंगे प्लस बाद में v के लिए लिख लेंगे। तो u के लिए क्या आ जाएगा, डैबा z बाय डैबा u multiply by डैबा u by डैबा x plus डैबा z by डैबा v into डैबा v by डैबा x। Okay, तो पहले वेरिएबल के लिए लिख लिया, तो दूसरा वेरिएबल के लिए लिख लेते। दूसरा वेरिएबल क्या है, y है। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पे x था वहाँ पे क्या कर देंगे, सिंपली y कर देंगे, तो हमारा क्या आ जाएगा, सेकंड वेरिएबल के लिए आ जाएगा। ये एक ट्रिक है, देखो आप जैसे जैसे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे आपके दिमाग में ये बैठ जाएंगे। जहाँ पे भी x था वहाँ पे y लिख लेंगे तो ये सेकंड वेरिएबल के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे भी हम सिंपली वैसा ही करेंगे, डैबा z बाय डैबा y is equals to, पहले हम क्या करते हैं, z is a function of u comma v होता है, तो u के लिए लिख लेंगे फिर v के लिए लिख लेंगे। तो सेम पहला जो भी फॉर्मूला था पहली कंडीशन के लिए, पहले वेरिएबल के लिए, उसी फॉर्मूले में पहला वेरिएबल कौन था, x था, तो x को, x की जगह हम दूसरी कंडीशन में क्या लिख लेंगे, y लिख लेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, हमारा सेकेंड फॉर्मूला हो जाएगा, डैबा z बाय डैबा u multiply by डैबा u by डैबा y plus डैबा z बाय डैबा v multiply by डैबा v divided by डैबा y। तो ओके, आज हमने क्या देखा, जो भी हमारे Composite फंक्शन थे उसकी थ्योरी देख ली हमने। उसके बाद हम क्या देखेंगे, पार्शियल डेरिवेशन देख लेंगे, जो हमारे प्रॉब्लम का छोटा सा हिस्सा है। तो हम क्या करेंगे, उसे सॉल्व करने की थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे, जिससे आपको जो भी Composite फंक्शन के प्रॉब्लम होंगे वो सॉल्व करने में आसानी होगी। इस वजह से हम उसे पहले देख लेंगे वो कैसे होते हैं, क्या होते हैं, वो देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर मैं जो भी आपको पढ़ा रही हूँ वो आपको समझ में आ रहा है और आप चाहते हैं कि ऐसे ही एजुकेशनल कंटेंट मैं आपके लिए लेके आऊँ, तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल को शेयर करना होगा, जिससे मुझे पता चलेगा कि आपको मेरा कंटेंट जो भी मैं आपको पढ़ा रही हूँ वो समझ में आ रहा है। इससे मैं मोटिवेट होंगी और आपके लिए ऐसे ही वीडियोज़ लेके आऊँगी। तो आज के लिए बस इतना ही।